हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। और आज की वीडियो उन लोगों के लिए जिनको अभी तक समझ में नहीं आया कि ये ग्राइंड क्या चीज़ है, बीजीआईएस कब से चालू होगा, रजिस्ट्रेशन क्या चल रहे हैं और ये वाला ग्राइंड पिछले वाले ग्राइंड से कैसे ज़्यादा बेहतर है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि पिछले वा-, वाले ग्राइंड में क्या सारी चीज़ें हुई थी, पर उससे पहले जो भी नए हैं चैनल पे please hit the like and subscribe button. हम बहुत क्लोज हैं 140,000 सब्सक्रिप्शन के, तो फटाफट से जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब करो। एंड मैं आपको बताता हूँ, पिछला वाला जो ग्राइंड हुआ था BGIS का 2022 में जब हुआ था, तो वो जस्ट एक प्रैक्टिस सेशन आप कह सकते हो। वहां पे हमने सारी टीम्स को खिलाया, उन्होंने प्रैक्टिस किया, उसका कोई भी रिलेशन नहीं था BGIS से। बट अब ये वाला जो ग्राइंड है ये थोड़ा अपग्रेडेड वर्जन है, जहां पे हमने 256 टीम्स को इनवाइट किया है और उसके बाद यहां से 64 जो टीम्स हैं वो BGIS में आपको जाते हुए दिखाई देंगी। आपको क्वालिफाई करना है, आपको वो टॉप 64 के अंदर आना है, तब जाके आप BGIS में खेल पाओगे। बाकी जो टीम बाहर हो गई हैं उनके पास मौका होगा कि वो इन गेम क्वालिफायर्स में रजिस्टर करें। और BGIS जो 24 तारीख से रजिस्ट्रेशन चालू हो रहा है, जी हाँ इसी 24 तारीख से, वहां पे वो लोग रजिस्टर कर सकते हैं एंड इन गेम क्वालिफायर से क्वालिफाई करके वो राउंड वन तक पहुंच सकते हैं। एक दूसरा ऑप्शन भी उनके पास रहेगा ही रहेगा। बट खैर चलो, अब फिलहाल इस वाले ग्राइंड की मैं फॉर्मेट बता देता हूं और इसके मैं दो पार्ट रखूंगा। ये ग्राइंड के लिए है फॉर्मेट और इसके बाद जो अगला वीडियो आएगा वो प्रॉपर BGIS के लिए होगा। बट चलते हैं सीधा ग्राइंड के फॉर्मेट के बारे में। जैसे मैंने आपको बोला है कि इस ग्राइंड में हमारे पास दो सौ छप्पन टीम्स हैं जिनको हमने दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया है। शुरुआती दौर में हमारे पास दो ग्रुप्स हैं जिसमें पहले में 128 टीम खेल रही है, दूसरे में 128 टीम खेल रही है। ये वाली टीम है वीक वन के लिए, ये वाली 128 टीम है वीक टू के लिए। वीक वन वीक टू का कोई रिलेशन नहीं है आपस में। नेक्स्ट, अब ये 128 टीम जो वीक वन खेल चुकी हैं, इनमें से मात्र 64 टीम्स बढ़ेंगी आगे जो कि खेलेंगी तुम्हारा वीक थ्री। यहां से भी जो 128 टीम है इनमें से 64 टीम्स आगे बढ़ेंगी, ये खेलेंगे वीक फोर। अगेन फिर से आपको याद दिला दूं कि वीक थ्री एंड वीक फोर का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। अब इन 64 टीम्स में से 32 टीम्स आगे बढ़ेंगी, इनमें से 32 टीम्स आगे बढ़ेंगी। अब ये दोनों ही टीमें मिलाती हैं और बनाती हैं चौसठ टीम्स, जो अब यहां से एलिमिनेट नहीं होने वाली। ये चौसठ की चौसठ टीमों को BGIS में मौका मिलेगा। बट इस चीज का फायदा क्या है? अब ये जो चौसठ टीम है ना, ये तुम्हारा वीक फाइव खेलेंगी जो कि हमारा ग्राइंड का फाइनल्स है। अब चौसठ टीम्स हैं तो मतलब चार ग्रुप्स हमारे बनेंगे, सोलह सोलह टीम्स ईच ग्रुप में होंगे और वो लोग खेलेंगे अपना जो भी मैचेस हैं जो डिसाइड किए जाएंगे वो मैचेस वो खेलेंगे। अब सबसे बड़ा ट्विस्ट इसमें यही आता है कि इस चौसठ में जो टॉप थर्टी टू होगा वो आपका BGIS में राउंड थ्री में जाएँगे, मतलब एक राउंड को, एक राउंड का उनको फायदा मिलेगा। और वहीं पे जो बॉटम 32 टीम्स हैं उनको राउंड टू में इनवाइट किया जाएगा। एक थोड़ा सा उनके लिए डिसएडवांटेज है, बट मेरे हिसाब से एटलीस्ट उनको राउंड वन तो नहीं खेलना पड़ेगा, जहाँ से इन गेम क्वालिफायर से 2048 टीमें आ रही हैं उनमें उनको नहीं खेलना पड़ेगा। 2048 के बाद 512 टीम्स होंगी राउंड वन में, तो 512 टीम्स में से तुम सोच सकते हो कि कितनी टीम 2048 में से आएँगी और उसमें ऐड किए जाएँगे 32 टीम, तब वो जाके 512 टीम्स होंगी। ये हमारा पूरा ग्राइंड का स्ट्रक्चर है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे अंडरडॉग्स को भी मौका दिया गया है और जो मैक्सिमम टीम्स हैं ग्राइंड में वो सब अंडरडॉग टीम्स हैं, और यहाँ से वो क्वालिफाई करके अगर सोचो राउंड टू में जाते हैं या राउंड थ्री में जाते हैं तो उनका कितना फ़ायदा होगा। अब जो पिछला वाला ग्राइंड था वहाँ जस्ट 64 टीम्स इनवाइटेड थी और उनको ग्राइंड खिलाया गया जस्ट फॉर प्रैक्टिस। उसके बाद वो लोग BGIS में सेम वापस उसी तरीके से खेले। तो पिछली बार भी चौंसठ थे, इस बार भी चौंसठ हैं, बट चेंज इस बात का है कि यहाँ पे हमने अंडरडॉग्स को बहुत मौका दिया, जो कि शायद टी वन टीम्स को पछाड़ के क्वालिफाई करके आगे BGIS के राउंड थ्री या राउंड टू में जा पाए। ये तो खैर ग्राइंड का रहा। इसके बाद मैं अगली वीडियो बनाऊँगा जो कि BGIS का होगा, मोस्ट प्रोबेबली परसों मैं वो वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, तो जिनको भी कोई कंफ्यूजन होगा वो वीडियो देख लेना। बट फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ अब ग्राइंड का फॉर्मेट एटलीस्ट आपको समझ में आ चुका होगा। मिलूँगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें। Good bye and take care.